उत्तराखंड को देवभूमि यूं ही नहीं कहा जाता है। यहाँ के कण कण में देवताओं का वास है। यहाँ के कण कण में शिव है, शिवा है, देवी है, दुर्गा है। यहाँ का हर कंकड़ पत्थर शुभ है, लाभ है, ओम है, शिव का नाम है। यही कारण है कि यहाँ का हर क्षेत्र किसी न किसी देवता या देवी को समर्पित है और इसी से यहाँ के जो असली पहचान है वो एकाकार होती है और दुनिया तक हमारे उत्तराखंड की एक पहचान बनती है और वो कहलाती है देवभूमि उत्तराखंड।
जय माँ गढ़ देवी। माँ गढ़ देवी उत्तराखंड की प्रमुख देवी है। इनको माँ काली का अवतार भी कहा जाता है। यह देवी संपूर्ण उत्तराखंड में नागपंथी देवताओं के साथ अलग-अलग रूपों में पूजी जाती है। इन्हें सभी देवताओं की धर्म बहिन माना जाता है। भगवान गोलजू देवता के साथ ये अन्यारी देवी के रूप में पूजी जाती है। गाढ़ गधेरों में निवास होने के कारण इनको गढ़ देवी कहा जाता है। इस देवी के 22 रूपों की पूजा उत्तराखंड में होती है। आज जिस मंदिर के दर्शन के लिए हम आपको लेकर आए हैं वह जनपद नैनीताल के भीमताल क्षेत्र से 3 किलोमीटर उत्तर की ओर स्थित है। यह गढ़ देवी मंदिर हेड़िया गांव विनायक क्षेत्र के निवासियों की गढ़ देवी का मंदिर है। संपूर्ण उत्तराखंड में इस तरह से गढ़ देवी अथवा गढ़ देवता का मंदिर स्थापित होता है। यहाँ की विशेषता यह होती है कि यह अपने गांव क्षेत्र की सीमा पर स्थापित किया जाता है अथवा अपने किसी भूमि पर इस मंदिर को स्थापित करके वहाँ नित्य प्रति पूजा पाठ, अर्चना, जागर आदि का अनुष्ठान किया जाता है।